क्यों है श्री राम की मूर्ति का रंग काला? पाँच रहस्य छुपे हैं इसके पीछे। राम की मूर्ति की खासियत क्या है? ayodhya में जन्मभूमि पर स्थित rammandir में ramlala की मूर्ति को स्थापित करके उनकी प्राण प्रतिष्ठा की गई है। अब आम लोगों के दर्शनार्थ मंदिर खुला है। आरती में शामिल होने के लिए पहले से बुकिंग करानी होगी। मूर्ति के दर्शन करना अद्भुत है। क्या आपको पता है कि ramlala मूर्ति की खासियत क्या है? यदि नहीं तो यहाँ जानिए। श्याम शिला से बनी है मूर्ति, क्योंकि श्रीराम का रंग भी श्यामल था। करीब तीन अरब साल पुरानी चट्टान से बनी है मूर्ति। हजारों वर्षों तक क्षरण नहीं होगा मूर्ति का। प्राण प्रतिष्ठा के बाद बदल गई है मूर्ति। मूर्ति को पहनाए गए हैं कई कीमती आभूषण और वस्त्र। एक काला पत्थर, ramlala की मूर्ति को काले पत्थर से बनाया गया है। बोलने में यह काला पत्थर है, परंतु इसका रंग श्याम है। इसे कृष्ण शिला और श्याम शिला भी कहा जा रहा है। मूर्ति एक ही पत्थर की बनी है, इसमें किसी भी प्रकार का जोड़ नहीं है। भगवान श्रीराम का रंग मेघ श्याम की तरह था, यानी काले बादलों की तरह। दो तीन अरब साल पुरानी चट्टान। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मैसूर के मूर्तिकार अरुण योगीराज द्वारा तराशी गई इक्यावन इंच की मूर्ति को तीन अरब साल पुरानी चट्टान से बनाया गया है। नीले रंग की इस चट्टान को मैसूर के एचडी कोटे तालुका में जयापुरा होबली में गुज्जेगौदानपुरा से खुदाई करके प्राप्त की गई थी। यह एक महीन से मध्यम दाने वाली आसमानी नीली मेटामॉर्फिक चट्टान है। इसकी चिकनी सतह की बनावट के कारण इसे सोपस्टोन कहते हैं। तीन हजारों वर्षों तक नहीं होगा क्षरण। इस मूर्ति पर पर चाहे कितना ही दूध या जल से अभिषेक किया जाए, चंदन या रोली लगाई जाए, परंतु इस मूर्ति पर इसका कोई प्रभाव नहीं होना, क्योंकि यह मूर्ति जलरोधी है। किसी भी मौसम का इस मूर्ति पर कोई असर नहीं होता है। मूर्ति हजारों वर्षों तक सुरक्षित रहेगी। चार मूर्ति की बनावट। कमलदल पर खड़े रूप में बनाई गई मूर्ति किसी पाँच वर्षीय बालक की मनमोहक छवि लिए हुए है। बाएं हाथ में धनुष और दाएं हाथ में बाण है, साथ ही इस हाथ की मुद्रा आशीर्वाद की है। मूर्ति की ऊंचाई इक्यावन इंच की, चौड़ाई तीन फीट और वजन दो सौ किलो का है। घुंघराले बाल है और मस्तक पर सूर्य के साथ वैष्णव तिलक है। मूर्ति के मुकुट के आसपास उ, पद्म, चक्र, सूर्य, गदा, शंख और स्वस्तिक के चिन्ह हैं और आसपास सभी दस अवतारों को भी उकेरा गया है। मूर्ति के चरणों में हनुमान और गरुड़ जी को बनाया गया है। मूर्ति को करोड़ों का मुकुट पहनाए जाने के साथ ही कीमती आभूषण और वस्त्र पहनाए गए हैं। पांच प्राण प्रतिष्ठा के बाद मूर्तिकार की मूर्ति बदल गई। कर्नाटक के अरुण योगीराज की बनाई गई भगवान राम की मूर्ति ही rammandir में स्थापित की गई है। योगीराज ने कहा कि गर्भगृह के बाहर तक उनकी मूर्ति की छवि अलग थी, लेकिन जैसे ही मूर्ति को गर्भगृह में प्रवेश कराया गया, अचानक ही उसकी आभा ही बदल गई। इसे मैंने भी महसूस किया। मैंने गर्भगृह में अपने साथ मौजूद लोगों को भी इस संबंध में कहा था कि यह दैवीय चमत्कार है या कुछ और, लेकिन मूर्ति में बदलाव हो गया था। मैं किन भावनाओं से गुजर रहा हूँ यह शब्दों में बयान नहीं कर सकता। अगर आपको यह video पसंद आए तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।